अर्जुन कपूर के साथ अफेयर की खबरों के बीच मलाईका ढून रही खूबसूरत चेहरे आज माई किसमत बलेवुड की आइटम गरल और सल्मान खान की पूर्वभाभी मलाईका अरोडा इन दिनो अभिनेता अर्जुन कपूर के साथ अफेयर को लेकर चर्चा में रहती हैं इन दिनों को आए दिन पार्टी और इवेंट में लगभग साथ देखा जाता हैं वहीं दोनों की कई तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायल हुई हैं जो इनके अपेयर का बयाग करती हैं इस बीच मलाईका एक और खास वज़े से चर्चा में आ गई हैं मलाईका अरोड़ा भले इन दिनों अर्जुन कपूर के साथ अपने रिष्टों को लेकर सुर्खियों में रहती हों लेकिन अपनी मॉडलिंग की जिम्मेदारी वेह सुर्खियों से दूर रहकर भी निभा रही हैं मलाईका को देश के सबसे बड़े फैशन वीक में लॉंच किये जाने के लिए एक नई मॉडल की तलाश का जिम्मा सौपा गया है इसके लिए मलाईका ओडिशन्स की शुरुवात भी कर चुकी हैं मलाईका कहती हैं आम तोर पर लड़कियों को लगता है कि उनकी हाइट अच्छी होगी तभी वेह बढ़ या मॉडल बन सकती हैं लेकिन मेरा ऐसा मानना नहीं है अच्छी उचाई मॉडलिंग के लिए जरूरी होती है लेकिन सिर्फ इतने भर से कोई मॉडल नहीं बन जाता एक अच्छा मॉडल बनने के लिए हाइट से ज्यादा जरूरी है खुद पर भरोसा होना और अपनी एक अलग नीजी पहचान को बनाए रखना किसी को कॉपी करके कोई मॉडल नहीं बन सकता अमर उजाला से बात होने पर मलाइका ने कहा कि वे भी ओडिशन्स के दौर से गुजरी हैं और किसी भी मॉडल या एक्टर के लिए यह बहुत मुश्किल समय होता है अपना सर्वोतम देने के बाद भी आपको पता नहीं होता कि आप चुने जाएंगे या नहीं लेकिन ये पूरी प्रक्रिया ही अपने आप में बहुत कुछ सिखाती है जीवन में यह आपको खुद को बेहतर करते रहने के लिए प्रेरित करती है बता दें कि अरजुन कपूर के साथ अप एर खबरों पर हाल ही में मलाइका अरोडा का पहला रेक्शन सामने आया है मलाइका से जब अरजुन और उनके रिष्टे के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा अरजुन को कई बार एक दूसरे के साथ समय बिताते हुए देखा गया मलाइका ने अपने और अरजुन के रिष्टे को ना तो खुले आम स्विकार किया और ना किया स्विकार